पंजाबी तड़का की डाइल अगई हुई है जैसा कि आप देख रहें पंजाबी तड़का हमारा बनके निकल रहा है और यह दिरे दिरे फ्राइब होता रहेगा यह एक्षूडर मशीन है इसमें एक ही मशीन से 15-20 तरह के आइटम मशीन के तुरू बना सकते हैं जो प्राइब है और यह दो आप देख रहे हैं पूरा प्लांट जो आप देख रहे हैं पूरा सिंगल फेस में हमारा सिंगल फेस का प्लांट है दोस्तों जैसा कि आपने देखा जो हमारा पंजाबी तड़का बनके तयार हो चुका अब यह फ्राई हो रहा है फ्रायर में यह फ्रायर हमारा इलेक्ट्रिक और गैस दोनों से चलता है सिंगल सोता है फुरा प्लांट हमारा सिंगल फेस का होता है 18-100 Scientist कि घंटे मसी सोपथियार कर देता है माल और इस मसीन से हम 20-25 दरें के आइतम बना सकते हैं और बागी क्या आइतम जो होते हैं वो ड्राइ अ जैसे कि पीनट्स हो गे तो सबसे पहले जो आप देख रहे हैं इसको बोलते मनली मसीन इसमें क्या होता जो हमारी नमकीन मसीन होती है उसका दो इसमा तैयार किया जाता है तो वह किस तरह से होता है वह आपको दिखाने वाले हैं तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे है इसमेंड बेसन डाल दिया गया है इसामें हम अपना जैसे मिरची हो गाई है तेल ओगे पानी होके सबकुछ इसमा डाल देते है और इसामासीन को श्टार ने यह करते है यह क्या करती है पूरा उसका डौए अब इसको मसीन को स्टाट कर देते हैं कि दोस्तों मसीन इस्टाट हो गई है अब इसमें जो भी हम नहीं डालेते हैं वह सब कुछ इसमें दो तयार हो जाएगा हमारा कुछी देर में इसकी जो वर्किंग लो तयार करती है अब मसीन चांद रो चुकी है कुछी देर वाइं एक सुद्धों मिनट के इसका डौर तयार हो जाएगा हुआ है है एं आप दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं डो हमारा ओलमुर लगबग तयार होने की दोस्तों जैसे आप देखर हमारा बिलुकुल तयार हो चुका है अजिसको निकाले के भूल स्रीचिन डालते हैं जहां पर जिसने लगा विए उस तरह का नम्कीर वारा बनकर निकल जाएगा का दोस्तों मसीन marketing तयार हो चुकिन इसमें जो हमने स्टयार तयार तीया तो वह इसमें लगा दिया है और इसमें अपना पंजाबी तटका से कजी Acts ऐसा कि आप दे ने सर पुए तटका हमाना पन के निकलरा एंदिर द्रिदन पराही होता रहेगा इक्तुडर मशीन है इसे मेन इकी मसीन है 15 Lots से इंटम बना कर देंगेarnia गंटे से 100 kg होती है, तो यह गंटे मसी से 100 kg हमारी नमकिर बना के तयार कर देगी, और यह जो आप देख रहे हैं, फ्रायर मशीन बोलता है, यह इलेक्रियोग और गैस दोनों से चलता है, इसकी भी कैपेसिटी एक गंटे में 300-400 kg फ्राइ करनी को देख देख और नमकीन को यह दोस्तों जैसा है कि आपने देखा जो हमारा पंजाबी तड़का बनके तयार हो चुका, अब यह फ्राइ हो रहा है, फ्रायर में, यह फ्रायर हमारा इलेक्रिक और गैस दोनों से चलता है, सिंगल फेस होता है, फ्रायर पूरा प्लांट हमारा सिंगल फेस का होता है, 80-100 kg गैपिसिटी होती है, घंटे मसी 100 kg यह तयार कर देता है माल, और इस मसीन से हम 20-25 तरह के आइटम बना सकते हैं, और बागी के आइटम जो होते हैं, वो ड्राय होते हैं, जैसे कि पीनट्स होगे, मूंग डाल होगे, इस तरह मार्किट से लेगे, फ्राय करके 100-100 kg तक का हम नमकिन तयार कर सकते हैं, अब यह पंजावी तड़का हमारा बिल्कुल फराय होके रेडी हो चुका है, अब इसको सीधा निकालने के लिए तयार है, दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं, बिल्कुल पंजावी तड़का फराय हो चुका है हमारा, और यह फरायर से एक ही हरायर का सबसे मेंन बैनिफित वखे कि इस इसम एक बार में सारा आइटम निकल至 एक ज्ञत को बंग से दों बट्टी में थोड़ी क्वालिटी में कंपरमाइज आपको करना पड़ेगा नमकीन अबारा भार आचुका है अब इसमें जैसे आप देख रहे हैं हलगा सा ओईल ही है अब इसको ड्राइ करने के लिए ड्रायर मसीन में डाला जाएगा वहाँ पर इसको डाल देंगे और मसीन को ओन कर देंगे इसमें जो भी एक्स्टा ओईल है वो सारा निकल के भार आजाएगा प्रीजिट लाले रान्ट लेखिंड में टेसे ले लेखिंग अजब कि लूदिर गिर्फट अजब कि टेसे लेखिंग वी खिंड बेंप कि लूज़ी खिंड कि लूदा गिंड और श्राइव आपनानि प्लूप अटे हैं वह स्टार्ट कर डिया और इसम जो भी एक्स्ट्रा उइल हो निकल आप देख रहें उदर से बाहर आ रहा है इस तो इसले निकल के सारा खुल हमारा बाहर आ सबसे मसीन चाहिए ग। ऑब दोस्तों, हमारा पूरा याउल कीछ मधर आचुका है, बीसमसीन को बंद कर देते हैं और अपने मालो को बाहर निकान थे दोस्तों जो आपने देखा हमारा ओइल फिरी ड्रायर हो चुका है बिल्कुल नमकी निया ड्राइव हो चुका है अब इसको उठा के सीधा कोटिंग पैन मसीन में डाल देते हैं यहां पर हमको जिस भी टेस्ट का इसमें फ्लेवर चड़ाना हो वो इसमें चान देंगे और य यह मसीन हमारी स्टार्ट हो चुकी है आप इसमें हम पन्जाब दर्काका मसाला दर दाट जाते यह तुछी मिन-टो में इसमें सारा मसाला चड़ के ऊपर बिल्कुल टेस्ट ही हो जाएगा यह इफेशन चाहन दिया है जो और तो बिल्कुल तैयार है पैक तो कि अ भी है कि कि दोस्तों बचान लग चुका है और शारे प्रोडेक्ट पो निकल लेते है और यहां से विंडो लगी उसमें निखोल देते सारा माल हमारा बाहर निकल जाएगा और फिर इसको उठाके हम सीधा पाउच पैकिंग मशीन में डाल देंगे वहां पर ये पैकिटों में पैक होके लडिया बने के निकलता रहेगा दोस्तों यह हमारी पाउच पैकिंग मशीन है अब जो माल हमने तयार करा तक पंजावी तड़का इसको पाउच पैकिंग मशीन को होपर में डाल देते हैं वहां से सीदा पाउच में पैक होगे लडिया बने के निकलता रहेगा यह मार्केट में आपको हर जगे एवलेबल हो जाएगा अगर किसी बंदे का बजट नहीं होता है पूरे प्लांट खरीदने का तो चार मसीन लेगा अपना प्लांट श्टार्ट कर सकता है कर दो हस्तरे लिखा हो चाहिए आवर जो बसे लेता है वो सब हम ही उनको प्रोवाइड करा देंगे उसी यह सिर्फ करना होता आपको right करने के बाद मसला मिला कर और अपना ब्रांड दे एक नüber को पक करना होदा दोस्तों फ्राई आइटम फ्राई होके बिल्गुल रेडी है अब इसको फ्राईर से उठायके बाहर निकाल लिया गया है एक बाहर में एक इक वालिटी का सारा प्रोड़क्त निकल चुका है अब यह भी जैसा कि आप देख रहे हैं ऑईली है अब इसको ड्राइर मशीन में इसमें डाल देगा है पाउच पैक मसीन में अब यह बिल्कुल तैयार है हमारा पाउच को रेडी करने के लिए अब इसमाल स्टाट कर देते हैं और पाउच में माल आता रहेगा पाउच में एर आती रहेगी और लडिया बने के बाहर निकलती रहेगी जैसा कि आप देख किने इसे बाउच में एर भी बरता है पाउच में माल भी बरता पाउचा में पैक करता है। आप में आप इसको यह 10 इंदे-दावा Πाूश करती है और इक घंटे मसें और देखेंट अ से 2000 POUCH करती है यह लड़ी आ हमको इसमें प्रोग्राम ही डालना पड़ेगा जैसा कि आप देख रहे हैं अमने इसमें सिंगल सिंगल पाउस हमारे आने स्टार्ट हो चुके हैं इस तरह चे ओटोमेटिक काटके निकाल चलाएगी इस मसीन के थुरू आप नमकीन हुआ कुरुकरा हुआ चिप्स हुआ पफ हुआ मैक्रोनी पास्ता हुआ सोया बड़ी हुआ या मसाले हुआ चाय की पत्ती हुआ चने हुआ राजमा हुआ चीनी हुआ चाबलो कोई भी आइटम हो सब कुछ इसमें ऑटोमेटिक पैक होते रहे चाहिए दोस्तों यदि आप नमकीन काम कर रहे हैं और आपको चिपस का काम स्टाट करना है तो सिर्थ आपको दो मसीन एकट्रा लगा रिपड़ेंगी बाकी पूरा प्लांट आपको नमकीन काम आजाएगा एक फिलर और एक अग्याइक्षाट कुनद तो यह सलाइसर यह मशीन है इसमें हम पोटाटो को पील कर लेते हैं इसकी के सब्सक्राइक होक्ति है जिसको यए जूर से चाहिए है जिसको यह नद बूट सा नद लगहा चुट है जिसको हम सबस्टाइब चुका है गुट तो दोस्तों हमारे पटेटो चील गई है बिल्कुल त्यार हो चुके चील का यह रेडी स्लाइस होने के लिए अब इनको बाहर निकालके हम सीधर स्लाइस में डाल देंगे जहां पर हमारे जिस तरह की डाइल लगी होती है उस तरह का सलाइस बनाके निकाल देगा यह देखे पटेटो हमारे बाहर निकल चुक है अब इनको ले जा गें सीधर हम स्लाइसर मशीन में डाल देगे दोस्तों पटेटो जैसे आप देख रहे है बिल्कुल चमकदार हो चुका चिल के अब इसको हम सलाइसर मशीन में डाल देते हैं वहापे हमने डाय लगा हूई कि कुछ नहीं करना आपको एक गंटे में 300-400 केजी पटेटो काट देगा पटेटो हो गया अनियन हो गया या कसाबा हो गया कोई भी आई टाप हो इसमें डाल दीजे सब को काटता रहेगा जुस्तों आपने देखा जो हमने 20 केजी पटेटो इसको हमने ड्राइ किया था स्लाइस करने के लिए जो अमने चीला अब इसे ज्यादा एक सदो मिनिट पर बिल्कुल कटके बारा चुका है अब इस अलाइस को हम वास करेंगे वास करके इसको ड्राइब तो नहीं जाएगा जो आपने देखा था जो हमने सलाइस किया रहा है वह इसलिए किया जाता है कि पटेटों के अंदर इस्टार्ट होता है उसको दो के बाहर निकल लिया जाता है इसलिए निकालते हैं कि हमारी क्वालिटी बढ़िया बन जाए चिप्स की अभी हमारा बिल्गुल इसलिए इसको ड्राइ किया जाता है वास करने के बाद आप चिप्सको ड्राइ करने के लिए ड्रायर मसीन में डाल देते हैं यहां पर इसमें जो भी एक्ष्टा पानी होगा सब को निकाल देगी ड्राइ कर देगा बिल्कुल दोस्तों ड्राइ हो चुका है हमारा पटेटो सलाइसा बिल्कुल अभी तैयार है फ्राइ होने के लिए अब इसको फ्रायर में डाल के इसको फ्राइ किया जाएगा प्रायर मसीन बिल्कुल तैयार है अबारा फ्राइ करने के लिए इसमें चिप्स को डाल दियागा पटेटो को अब आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्राइ हो रहा है अब यह जिसा दोसर दाही मिनिट का टाइम लगता है चिप्स को फ्राइ होने में अब पूर प्रॉपर ब कि अब दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं पटेटो चिप्स हमारा फ्राई हो के बलुकुल बाहर निकल चुका है अब इसका भी सेम प्रोसेस है अब इसको हम मसाला मिक्चर में डाले के मसाला मिला कर सीधा पैक मसी में डालके पैक कर लेंगे